जय shanidev. प्रिय भक्तगणों, बुद्धि के देवता बुद्ध देव, वाणी के देवता बुद्ध देव, व्यापार के देवता बुद्ध देव, धन के देवता बुद्ध देव, हमारी स्वाद कलिकाओं के देवता, स्नायु तंत्र के देवता भी बुद्ध देव। अब ना इनके बिना बुद्धि का विकास हो सकता। हमारे स्टूडेंट्स, अगर जिस व्यक्ति की कुंडली में बुद्ध देवता पूरी तरीके से स्ट्रांग नहीं होंगे तो वो शिक्षा भी पूरी तरीके से नहीं कर पाएगा, लोगों से कंपटीशन कंप्लीट नहीं कर पाएगा, जिंदगी में आगे बढ़ने के अवसर उसे इतने प्राप्त नहीं हो सकेंगे। तो ये जो बुद्ध देवता हैं, मेरे तो इस शरीर के मालिक भी वही हैं, क्योंकि मेरी खुद की लगन जो है कन्या लगन है, तो मेरे तो पितृ देवताओं में भी शामिल हैं, मेरे तो एंसेस्टर भी वही हैं, मेरे तो एस्ट्रोलॉजिकल फादर भी वही हैं। तो ऐसे ये बुद्ध देवता 13 दिसंबर 2023 बुधवार के दिन ही बारह बजकर अड़तीस मिनट पर, दोपहर की बात कर रहा हूं, vakri होने जा रहे हैं। अभी कुछ ही समय तो हुआ था, ठीक ठाक चल रहे थे। अब अगर ये बुद्ध देवता vakri हो जाएंगे तो निश्चित रूप से इनका vakri होना हम सबके जीवन में विभिन्न प्रकार के विपरीत प्रभाव देने वाला है। मैं आपकी तरफ से, अपनी तरफ से, स्वामी राज ऋषि की तरफ से बुद्धि के देवता, व्यापार के देवता, धन के देवता, पैसों के देवता, स्नायु तंत्र के देवता बुद्धदेव को प्रणाम करते हुए उनसे विनम्र प्रार्थना करता हूं कि वो हम सबके जीवन में, चाहे वो vakri हो, चाहे वो नीच के हों, चाहे किसी क्रूर ग्रह के साथ बैठे हों, चाहे किसी दुष्ट ग्रह के सानिध्य में हो, चाहे वो किसी दुश्मन घर में बैठे हों, हमें कभी भी विपरीत प्रभाव ना दें। इसके लिए हम उनका हृदय से वंदन करते हैं और साथ ही साथ उनसे विनम्र प्रार्थना करते हैं, उनके श्री मंत्रों का, जो तांत्रिक बीज मंत्र हैं, उनसे उनको प्रसन्न करने का जीवन भर प्रयास करते रहेंगे, ताकि हमारे जीवन में सुख सुविधा, संपत्ति, धन और व्यापार में कभी कोई परेशानी ना आए, हमारी बुद्धि में कभी कोई परेशानी ना आए। तो ये जो बुद्ध देवता हैं, इनको हमारे जीवन में जब ये vakri होंगे तो किस प्रकार से ये विपरीत प्रभाव मुझे और आपको, यानी हम सबको क्या-क्या विपरीत और क्या-क्या शुभ फल देने वाले हैं, इन सब की चर्चा लेकर मैं गुरु रजनीश ऋषि स्वामी राज ऋषि के साथ।
shani peeth मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में भगवान shanidev से आज्ञा लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। आप सभी को इस बात का डिटेल में समझाने के लिए कि आने वाला ये समय जो 13 दिसंबर से लेकर 2 जनवरी तक रहेगा, आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाला है, तो इसकी चर्चा मैं करूं उससे पहले आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि जो भी व्यक्ति किसी भी परेशानी को लेकर परेशान है, दुखी है, धन चाहे वो धन की कमी हो, बच्चों की वजह से परेशान हो, संतान ना होने की वजह से परेशान हो, संतान के ना पढ़ने की वजह से परेशान हो, नौकरी व्यापार की वजह से परेशान हो, प्रेम की वजह से परेशान हो, शादी ना हो पाने की वजह से परेशान हो, या शादी हो गई है तो शादी के बाद हो रहे झगड़ों की वजह से परेशान, चाहे फिर मुकदमेबाजी से परेशान हो, चाहे काम धंधे में बरकत नहीं है इस वजह से परेशान हो, तो ऐसे सभी व्यक्ति बिना किसी झिझक के या तो घर बैठे face to face one to one video call पर, जो स्क्रीन पर नंबर आ रहे हैं उन पर मुझे वीडियो कॉल पर चर्चा कर सकते हैं। घर बैठे मैं आपको छोटे छोटे वैदिक astrology के उपाय जो साल में सिर्फ एक ही बार करने होते हैं, उन उपायों के माध्यम से आपके जीवन को संतुलित करने का, आपको सुख समृद्धि और सौभाग्य देने का प्रयास करूंगा। या फिर आप बिना किसी झिझक के किसी भी शनिवार को सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 5:30 बजे तक shani peeth मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली आकर मुझसे या फिर स्वामी राज ऋषि से हमारे janta darbaar में आकर free ऑफ कॉस्ट अपनी किसी भी प्रकार की समस्या के लिए उपाय पूछ सकते हैं और हमारी मदद ले सकते हैं। तो मैं चर्चा कर रहा था आप सभी लोगों से बुध देवता के vakri होने का। तो जिस समय बुध देवता vakri हो रहे हैं उस समय मैं आसमान में जो ग्रह हैं उनकी स्थिति के बारे में आपको जिक्र करता हूं। उस समय कुंभ राशि थी आसमान में, शनि देवता अपने ही घर में कुंभ राशि में विराजमान है, राहु महाराज मीन राशि में विराजमान है, देवगुरु बृहस्पति vakri पहले से ही चल रहे हैं, वो मेष राशि में विराजमान है, केतु महाराज कन्या राशि में विराजमान है, vakri चल रहे हैं, शुक्र देवता अपने स्वयं के घर में तुला राशि में विराजमान है, सूर्य देवता और मंगल देवता दोनों ही वृश्चिक राशि में विराजमान है, चंद्र देवता और बुध देवता धनु राशि में विराजमान है। तो यह वो स्थिति है जिस समय पर बुध देवता vakri हुए हैं।
नमस्कार, मैं प्रियंका, मैं नीलोखेड़ी करनाल डिस्ट्रिक्ट हरियाणा से बात कर रही हूँ। अ, मेरे घर में बहुत प्रॉब्लम थी कुछ टाइम से, मतलब मेरे पति पत्नी के बीच में हमेशा कलेश, घर में जैसे नेगेटिविटी, घर में पति पत्नी के बीच में कलेश। गुरुजी ने हमें लॉकेट दे दिया धारण करने के लिए। उस लॉकेट को धारण करने के बाद मतलब हमारी जिंदगी में इतना फायदा हुआ कि अभी पहले से हम बहुत बेटर हैं।
तो बात करूंगा मकर राशि वाले व्यक्तियों के बारे में। तो मकर राशि वालों, कुटुंबजनों से लाभ आपको मिल रहा है, उनकी वजह से आप फल फूल रहे हैं, खुश महसूस कर रहे हैं। किंतु ये जो बुध देवता जाके बैठ गए आपके ट्वेल्थ हाउस में, ये हो गई गड़बड़। अभी तक धन के भंडारों में बैठे थे, धनी धन दे रहे थे, झूठ क्यों बोलूं, मेरे को ही दे रहे थे, मैं खुद मेरी मकर राशि है, कन्या लगन और मकर राशि है, मुझे धनी धन दे रहे थे, कहीं कोई परेशानी नहीं थी, अपने आप बैठे बैठाए पैसा आ रहा था। अब ये बैठ जाएंगे ट्वेल्थ हाउस में, ट्वेल्थ हाउस में खर्चे के घर में, और वहां vakri होंगे। अब वहां पर vakri होना कोई ज्यादा बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं देगा, खर्चों को ही तो काटेगा। तो मेरा तो अपना ये कैलकुलेशन है कि खर्चों में कमी लाएंगे, बुद्धि को खर्च खर्च नहीं होने देंगे, तो शुभ फल ही एक तरीके से प्रदान करेंगे। हालांकि जो वो वहां से धन के भाव से, मेरी तिजोरियों से निकलकर खर्चे वाले भाव में चलेगा, ये मुझे दुख देगा, क्योंकि वहां से धन आना रोकेगा, जो निश्चित रूप से मुझ जैसे किसी भी व्यक्ति के लिए या आप जैसे किसी भी व्यक्ति के लिए अगर धन आना रुक जाता है तो थोड़ी परेशानी का कारक बन जाता है। लेकिन प्रभु की बहुत बड़ी कृपा है, माता laxmi का पूरा पूरा आशीर्वाद है, समस्त नवग्रह देवता अपना अपना नित्य प्रति आशीर्वाद देते हैं। जय shanidev. फिर भी अगर मकर राशि वाले व्यक्ति परेशान हो इस बुध के ग्रह के vakri होने की वजह से, तो ना तो दिल्ली दूर है, ना shani peeth मंदिर दूर है। shani peeth मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में सुबह ग्यारह बजे से लेकर शाम को पांच बजे तक हर शनिवार को free janta darbaar लगता है। भगवान shanidev का janta darbaar है। आप आओ, मैं गुरु रजनीश ऋषि स्वामी राज ऋषि के साथ वहां आपकी मदद के लिए free ऑफ कॉस्ट उपाय बताने के लिए हाजिर हूं। आपकी जन्म कुंडली देखकर या आपका चेहरा देखकर आपको उपाय बताऊंगा और आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाऊंगा। चाहे आप किसी भी प्रकार की परेशानी से परेशान हैं, व्यथित हैं, दुखी हैं, मैं हूं स्वामी राज ऋषि के साथ आपकी मदद करने के लिए भगवान shanidev के आशीर्वाद से उपस्थित हूं, उपस्थित रहूंगा।
अपने जीवन के आखिरी क्षण तक मैं आप लोगों की सेवा करना चाहता हूं। साथ ही साथ मकर राशि वालों, मैं आपको आपके जन्मदिन की और आप लोगों को आपकी मैरिज एनिवर्सरी की भगवान shanidev की तरफ से, अपनी तरफ से और स्वामी राज ऋषि की तरफ से हार्दिक बधाइयां देता हूं। आपके जीवन में सुख शांति सौभाग्य की मंगल कामना करता हूं। जय shanidev.